आज हम सीखेंगे कि इंट्रो वीडियो कैसे बना सकते हैं पाउर पॉइंट से यह ध्यान रहे कि इंट्रो वीडियो जो बनेगा पाउर पॉइंट में वो 2019 या 2021 या ओफिस जो लेटेस्ट ओफिस है ना उसमें ही बन पाएगा आपको तो हम यह देखेंगे कि Microsoft पाउर पॉइ तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और आप तक देखिएगा ठीक है नहीं तो आप अगर मिस कर देंगे तो फिर समझ में नहीं आएंगी चीज़े सबसे पहले क्या करना है कि आप जो है वो कलर हंट से जाके कोई कलर स्कीम ले लिजिए जो आपको पसंद हो आपन डिया बनाने के लिए ऊपन करते हैं तो इस तरीके का इंटरफेस दिखता है पौरपयंट में तो हम क्या करेंगे कि ले डर्वाट में आएंगे प्लेंग के लिया थीक233 क्लिक करेंगे और फिर ये format background पे क्लिक करेंगे अब ही हमें background select करना है कि background का color क्या होना चाहिए अब हम क्या करेंगे कि जो हमने image download की थी ना color hand से color scheme के लिए उसको यहाँ पे लेके आएंगे तो control copy और paste कर सकते हैं आप अब जैसे ये हमने color hand से download कर रखा है तो अब ये जो dark color है वो मैं background में रखोंगा जो light color है वो मैं बागी चीज़ों के लिए object या text वगयरा के लिए रखेंगे ठीक है तो अब जैसे कि हमें इसका चाहिए ये जो हमारा slide है ना इसका background चाहिए ये dark color वाला तो अब हम यहाँ पर आ गए solid fill में उसके बाद यहाँ से हम करेंगे color select color select करने के लिए जैसे हम इस पर click करेंगे नीचे option देगा eye dropper eye dropper पर click करना है उसके बाद जो भी color आप background में रखना चाहें मुझे ये रखना है मैंने ये रख गिया ठीक है अब ये रखने के बाद अब इसमें मैं दो color यूज करूँगा एक तो ये जो हमने select कर लिया है दूसरा orange तो जैसे ही orange वाला काम हो जाएगा हम इस image को delete कर देंगे तो अब हम क्या दरेंगे कि इसको hide कर दीजी आप ठीक है जो format background का जो pain open होके आया था अब हमने क्या करना है कि यहां से लेना है एक rectangle ऐसे रेंडबने ड्रा कर दीजी आप उसके बाद हम इसकी dimension दे देते हैं square बनाएंगे इसको one centimeter into one centimeter ठीक है अब इसको हम हमें color देना है तो इसको color देने के लिए हम क्या करेंगे कि इसके save format पर आ जाएंगे उसके बाद save film में आएंगे उसके बाद यहां से eye drop पर और orange वाले पर pick करेंगे ठीक है अब यह हमारा orange color हो गया लेकिन आप जैसी बाहर क्लिक करेंगे न देखिया outline आ रहा है तो हमें outline नहीं चाहिए हम दोबारा जाएंगे just नीचे देखो दिया हुआ हुआ है save outline इस पे हम क्लिक और लिखेंगे कि no outline no outline पे click करेंगे ठीक है अब यह हमारा हो गया अब हम इसको क्या करेंगे थोड़ा सा इधर लाखे adjust कर लेते हैं ऐसे ऐसे कर लिया हमने अब हमें चाहिए एक बड़ा rectangle अब हम बड़ा rectangle यह जो बड़ा rectangle लेंगे ना यह actually cover करने के लिए ठीक है text को cover करने के लिए image cover करने के लिए तो अब यह हमने ऐसे ड्रा कर लिया ठीक है अब हम यह क्या करेंगे कि इसको इस तरह align करेंगे ना जो छोटा वाला rectangle है इसका जो है upper side और बड़े वाले rectangle का lower side यह align होना चाहिए तो जैसे ही आप अपने mouse से क्लिक करके इधर-धर move करेंगे ना यह automatic snapping होने लगता यह देखिए snapping हो रखा अब यह देखें यह correct snapping हो गया अब हमने यह कर दिया rectangle बना लिया इसका भी हम outline हमें नहीं चाहिए तो इसका भी हम कर देते हैं no outline अब हमें text चाहिए text के लिए यहां पर आप देखिए text box लेने कहीं पर भी क्लिक कर देंगे तो यह आप ह हिसाब से ठीक है अब इसको लाके ना ये उपर वाले रिक्टेंगल पर रख देंगे ठीक है ये हमने रख दिया लेकिन अब ये ध्यान रखना है कि जब हम उपर वाले पर रखेंगे ना तो ये उपर वाला और जो इसके जस्ट पीछे वाला जो रिक्टेंगल है ना जिसे ट करके align center कर देंगे देखिए पहले से ही हमारा हो रखा था तो इसलिए कोई changes इसमें नहीं आएं अब हम क्या करेंगे कि इसका काम खता है हमारा जो हमने Color scheme ली थी ना इसका काम खताम इसको बंद कर देंगे अब हम क्या करेंगे कि इसी Home में ही आप देखे हैं select में आएंगे और सेलेक्ट में सेलेक्षेन पेन topics ठीक है अब हम क्या करेंगे कि इसको कर दीजिए तो सबसे पहले हम हम रीनेम करते हैं यहां पर double click करेंगे न तो यह rename हो जाता है double click करने पर ठीक है तो इसका हम देते है name उसके बाद यह last वाला है न यह last वाला यह smaller जो rectangle बनाया है यह वाला ए और्रंज कल रो आ तो इसको हम देते है और्रंज को फिर उसके बाद है यह बड़ा वाला इस पर हमने क्लिक करा स्लेक्ट कर लिया इसको हम देते हिए कफ़र ये कर दिया हमें क्योंकि ये से हमें ढखना है Gra Harvard आपूँ कर लिया आप में क्या करना है कि जो नेम वाला है न इसको सबसे नीचे ले आना है क्योंकि यह भी hidden होना चाहिए first slide में हमें नेम नहीं सो होना चाहिए तो इस तरीके से हमने बना लिया आप हम क्या करते हैं कि आप यह चाहें तो selection pane को आप hide कर सकते हैं तो यह हमने hide कर दिया इसको ठीक है अब हम क्या करेंगे जो rectangle का जो बड़ा box है ना इसको same color का कर देंगे ताकि हमें पता ना चल पाए कि ऐसा कुछ है ठीक है तो अब हम क्या करेंगे कि इसके format वाले पे आएंगे format में आएंगे इसको save दे देंगे save में हमने background color जो था वही हमने दे दिया ठीक है अब हम क्या करेंगे कि यहां से left side से slide को select करेंगे उसके बाद इसका right click करके आप duplicate कर सकते हैं यहां से दूसरा option क्या है कि आप control और D कर सकते हैं तो हमने select कर लिया है और इसको करेंगे control D अभी देखिए हमारा यह duplicate हो गया जैस इसके बाद align में आना है और कर देना है align right अब यह हमने कर दिया ठीक है अब हम क्या करेंगे कि second वाला slide ही जो है पावर पॉइंट होना चाहिए क्योंकि बाकी ओल्डर वर्जन में ना मॉर्फ का आपसन नहीं होता है तो इसलिए आप ओल्डर वर्जन में नहीं बना सकते ठीक है यह ध्यान रखिएगा अब जिसे हमने यह बना दिया सिकंड सलाइड हो गया हमारा रेडी अब हम क्या क्या हां झालत यह ध्यान अफंगे हम रोखिए करेंगे को लेप्ट साइड से ही सेलेक्ट करके हम दूब्लिकेट बनाएंगे अभी हमने सेलेक्ट कर लिया अँब हमने कर दिया न आपको उसके देखे एक side तक आ गया हमारा ये बना दिया हमने उसके बाद क्या करना है इसका हम duplicate करेंगे third वाली slide का इसका हमने कर लिया control D अब ये वाला slide हमारा duplicate हो गया अब हम क्या करेंगे कि इस वाली slide में आप हम चाहरें कि हमारा name जो है वो नीचे आए तो अब name को दे करेंगे जैसे ही name select हो जाएगा हमारा हम क्या करेंगे इसको drag करके नीचे लेके आएंगे ठीक है अच्छा हो यहां shift hold कर लेना है shift को hold करने से फाइदा यह हो जाएगा ना यह जिस position पर है उसी position पर नीचे के side drag मतलब right या left move नहीं होगा तो हमने shift hold कर लिया है अब उसके वा उसके बाद इस बार ना cursor यह border पर लेके आएंगे shift को hold करेंगे और अब हम इसको drag करेंगे नीचे के side देखिए यह हमारा आगे ना अभी जितनी भी line आपको दिख रही नहीं है यह snapping के line है तो हमें यही तो चाहिए अब हम उसके बाद क्या करेंगे छोड़ देंगे इसको ढखेंगे cover करने के लिए तो अब हम क्या करेंगे shift और control प्रेस करेंगे इसका duplicate बनाएंगे shift control प्रेस करना है जैसे ही आप shift control प्रेस करेंगे आपको plus का sign दिख जाता है ठीक है और यह object हमारा selected है जिसका हमें duplicate बनाना है आप क्या दर यह कि उस पर click करिए और नीचे की तरफ drag करेंगे जैसे ही नीचे की तरफ drag करेंगे आपको यह दिखना है कि कहां तक जा रहा है तो अब हम चाह रहे हैं कि यह हमारा यहां तक दिख जाए यहां तक रहे आप यहां उपर तक कर सकते हैं यहां नीचे तक कर सकते हैं ठीक है आप जैसे हमने यह कर लिया उसके हम नीचे कporte के आते हैं हम उसके बाद क्या किलेंगी हमारा नेम एक यह संड़ने यह हमने कर दिया अब क्या करता है कि हमें इमेज लेके आना है इसी पर प्रिष करना है लेक हमें इसे यह वाला रिक्टएंगुल नहीं हो रही है तो हम आप मैं image लेके copy paste करता हूँ यहां पर अब यह जैसे माल लिए अगर यह बड़ा है न तो shift को hold करके ही आप इसको resize करेंगे otherwise यह stretch हो जाएगा यह लाके हमने रख दिया आप इसको थोड़ा बड़ा कर लिजिए ताकि अच्छे से यह कर लिया हमने ठीक है अब जैसे ही हम यह करेंगे तो आप यह ध्यान रखिए कि क्या करना है कि इस image को और यह बड़ा वाला rectangle को इन दोनों को select करके आप save format या picture format इन दोनों में से किसी में भी आ जाईए और align पे आईए और align center कर देना है ठीक है option में आपको दिश जाएगा disappear तो अब यह इसमें हमने लगा दिया animation की यह disappear हो जाए अब हमें क्या करना है ना कि यह जो हमारा यह object है नीचे वाला जो rectangle है वो और जो picture है यह appear हो जाए shift करके दोनों select कर लेंगे कर लिया उसके बाद यहाँ front पे ही animation pane में आपको appear दिख जाएगा यह हमें appear भी दिखिया अब यहाँ से हम animation pane open कर लेंगे ठीक है अब इनको तीनों को जब animation pane open हो जाए तो तीनों point को आप select कर लिजे ऐसे shift करके उसके बाद right click करिए right click करने के बाद आपको कर देना है start with previous जैसे ही इस पर click करेंगे यह देखे जो animation है वो zero zero हो जाएगी ठीक है अब animation लगाने के बाद फिर उसके बाद आप चाहें तो इस pane को बंद कर सकते हैं या भी on रखिए अब हम क्या करना है कि इस slide को four number slide को duplicate करना है तो control d करेंगे यह हमारा duplicate हो गया image display हो तो हम क्या करेंगे इसको इसको और इसको इन तीनों को select करेंगे ठीक है और shift hold करेंगे और इसको हम नीचे लेके आएंगे ठीक है यह इतना ही लेके आना है ठीक है अब उसके बाद image को ऊपर लेके जाएंगे shift को holder करके रखना है ताकि alignment जो है वो बना रहा है यह कर दि देखिए यह उपर वाले rectangle जो है ना यह दिक्कत कर रहा है तो हम इसको delete कर देंगे यहां से ठीक है यह कर दिया हमने अब हम क्या करेंगे कि इसको duplicate करेंगे five number slide को ठीक है अचा duplicate करने से पहले ना अब आप को अगर दिक्कत ना हो रही हो तो इसका जो color है ना वो फिरकुल background color ही कर देते है तो अब हम यह save format में आएंगे और उसके वाद save film में आएंगे और यह जो background color है वो कर दिया हमने इसमें भी हम यही कर देंगे background color से match करा देंगे इसको यह हमने match करा दिया ठीक है अब हम यह five number slide duplicate करेंगे यह हमने duplicate कर लिया अच्छा यह ध्यान लखना है ना कि five number slide में अब हमें कोई animation नहीं चाहिए तो हम क्या करेंगे इन दोनों को delete कर देंगे उसके बाद हमने जो duplicate किया था ना six number slide उस पर काम करना है यहां भी देखेंए animation लग गया है गलकी से तो इसको भी आप delete कर दीजेए अब हम क्या करेंगे six number slide में से हम चाहरें कि यह हमारी जो name वाली जो object है ना name वाला object यह दायक हो जाए तो हम इसको select करके delete कर देंगे यह कर करेंगे नीचे वाला object select करेंगे और इसको select करेंगे shift को hold करेंगे और इसको हम उपन लेके जाए इमेज ढग गया ठीक है अब हम क्या करेंगे फिर से इसको control डी करेंगे duplicate करेंगे duplicate करने के बाद आपको क्या करना है ना यह वाला जो part है entry हुई थी ना इसकी वैसे exit कर जाए तो आपको same format में आना है और जो इसकी width है ना वो one कर देनी है one कर दिया हमने अब one करने के बाद ना यह देखिए आपको यह दिख जा रहा है आपको क्या करना है ना कि इसका जो है बढ़ा देना है size इसकी बढ़ा देनी ठीक है यह हमने कर दिया ढग गया अब हम क्या आएंगे सिप्ट होल्ड कर लिया और यह ऐसे बाहर चला जाए यह हमने कर दिया बाहर ठीक है अब हम इसको देख लेते हैं कि यह कैसे बना है एक बार ज्राफों में तो यहां से हम इसको प्ले करेंगे अब हम क्या दरेंगे कि जो लास्ट वाला सलाइड है ना इसके लिए हम आएंगे इसमें टांजिशन में आएंगे और उसके बाद यह आफ्टर वाले पर कर देंगे क्लिक ठीक है और इसको हम कर देंगे अब हम क्या करेंगे ना कि सबसे पहले सलाइड को सेलेट करेंगे उसके बाद फोर पर क्लिक करेंगे तो ये चार सेलेक्ट हो जाएगी उसके बाद हमें क्या करना है है control को hold करना है बाकी select करने के लिए बीच में से ठीक है तो यह six को करेंगे seven को करेंगे और eight को करेंगे इतना select करने के बाद आपको क्या करना है इस after वाले पर click कर देना है इसको check कर देंगे और यह इन सब का जो timing है यह हम दे देंगे 30 के आसपास 00.30 इतना सिकंड हम दे देंगे ठीक है अच्छे यह धियान रखना है जो लास्ट वाली सलाइड में है ना वो गलती से जो है वो 35 सिकंड हो गया था तो आपको सबसे पहले 00 क्लिक करना है 00 क्लिक करिए उसके बाद पॉइंट फिर 35 प्रेस करिए अब यह हमने कर दिया अब हम चाहा रहे हैं कि जो फिप्त नंबर सलाइड है ना यह थोड़ा टाइम के लिए जिससे की जो ऑडियंस है वो अच्छे से देख सके हैं जो विवर हैं वो देख सके हैं अच्छे से तो हम क्या करेंगे इसका जो डि डॉइटिंग कर सकते हैं हम इसमें चाहर हैं कि यह ने मोले में भी एक कुछ सेकंड के लिए तो हमने कर दिया इसको एक सेकंड ठीक है अब यह हमारा जो फाइनल परजेंटेशन है या अनिमेशन है ना यह इंट्रो वाला यह बिल्कुल रेड़ी है तो अब आब हम एक बा अब आपके पास अगर कोई screen recorder है तो उससे record करके आप इंट्रो वीडियो ready कर सकते है ठीक है otherwise अगर कोई दिक्कत आ रही हो तो यहां file में आएंगे export में आएंगे export में आने के बाद यह creative video पे click करेंगे creative video पे जैसे ही click करेंगे यह धेर सारा option देगा कि किस type में आप यहाँ से video बना सकते हैं 720, 1080p, ultra HD जिसके हिसाब से आपको बनाना है उसके हिसाब से आप बना सकते हैं अब अगर मैं यहाँ बनाने बैठा तो rendering करने में बहुत time लगेगा आप यहाँ से सीधा अपना वीडियो बना सकते हैं तो इस तरीके से जो है वो intro वीडियो अपने channel के लिए हम powerpoint में बनाते हैं थैंक्यू फार वाचिंग